My name is Abdul Kareem and this is my third video lecture in family language आज हम कुछ addressing mode के बारे में पढ़ेंगे क्या होते हैं और कौन-कौन से addressing modes होते हैं जिनका हम अपने program में इस्थमाल करते हैं तो सबसे पहले एक चीज याद रख लें कि जल्बी हम कोई भी operation पर फार्म करती है या कुछ भी करना चाते हैं अपने computer के अंदर तो सबसे पहले क्या होता है कि हमारा data RAM के अंदर आता है यह चीज तो एक बिल्कुल concept होगा आपको यकीनन के data हमारा RAM के अंदर आता है उसके बाद RAM से data कीच होकर हमारे CPU के अंदर आता है CPU उसके desired operation पर फार्म करता है और आपको अंदर आता है जिसके अंदर कुछ रिजिस्टर्स होते हैं राइट क्या होते हैं कि CPU के अंदर हमारे कुछ रिजिस्टर्स होते हैं तो ये डेटा हमारे उन रिजिस्टर्स में किस हिसाब से आता है या उसके अंदर किस हिसाब से डेटा की मूवमिन्ट होती है उनको हम कहते हैं एड्रेसिंग मूड suppose करें कि मैं कहता हूँ कि six plus seven हो जाए तो six plus seven यानिं हमें क्या करना पढ़ेगा कि से सेवन को स्टोर कर वाने के लिए भी हमें कोई research चीजा चाहिए और six को स्टोर कर वाने के लिए हमें को स्टोर कर वाते है और जो बीच में हमारा operator है उसके लिए हम keyword यूज करते हैं suppose यह addition का operator है तो इसके लिए हम add symbol का इस्तमाल करेंगे add हमारा एक mnemonic है जिसका हम इस्तमाल करेंगे सबसे पहले हम add लिखेंगे और suppose करें कि हमारा 6AL registers के अंदर पड़ा है और जो 7 है हमारा BL register के अंदर पड़ा है तो हम इस हिसाब से instruction देंगे कि यह addition का operation का तो addressing mode में क्या होता है कि यह देखें हमारा एक register है उसका data दूसरे register के अंदर add होके store हो रहा है ठीक है याद रखें कि यह एक register है जो right side आपको दिख रहा है और यह left side आपको दूसरा register दिख रहा है assembly language में क्या होता है कि जब हम addition करते हैं तो इन दोनों की addition हो कि जो हमारा data का जो result होता है वो left side वाले register के अंदर store हो जाता है यह चीज़ आप हमेशा याद रखें है हमारी क्यों destination होती है वो left side वाला register होता है इस add instruction में हमारे दो register यूज होए है एक है AL और दूसरा है BL जब दो register के अंदर operation पर फार्म हो या instruction दो register की दी जाए जो data की movement है वो दो register के अंदर हो तो उसको हम कहते है addressing mode right addressing mode क्या है कि जब कभी data की movement या data की addition suppression जो भी आप ले लें वो दो register के दर्मियान हो रहे है एक है AX रूसरा है BX data move हो रहा है A BX से और AX में तो हमारे दोनों ही register use हो रहे हैं इसके लिए तो इसको हम कहते है register addressing यहां register addressing mode जब हमारा data suppose हम data का move करना जाते है AX के अंदर 45 data move हो जाए तो यह हमारी क्या है constant value है जो move हो रही है AX के अंदर जब हमारी कोई constant value register के अंदर move हो तो उसको हम कहते है immediate addressing जहां हम उसको कहते है immediate addressing mode एक हमारी constant value है दूसरा हमारा भी टिस्ट है constant value हमारे जिए सब के अंदर जाके store हो रही है इसको हम immediate addressing कहते हैं और तीसरी चीज इसमें आ जाती है memory addressing mode suppose करें कि मैं data को move करना चाहता हूं move AX के अंदर suppose मैंने एक variable बनाया जिसका नाम है VAR ठीक है variable जब हमारी register के अंदर हमारे register के अंदर एक memory address mode हो या memory address की addition या subtraction हो तो उसको हम कहते है memory addressing mode एक हमारा variable है यानि एक memory address है variable का क्या मतलब होता है कि हमारी memory के अंदर एक place holder होता है एक place होती है जो variable को मिल जाती है और वो place दोबारा AX के अंदर यहां पर AX के अंदर उस place में जो भी data होगा वो move हो जाएगा तो यह memory addressing होगी कि जिसके जरीए हम क्या करते है कि data की movement कराते हैं या addition या दूसरा अप्रेक्शन पर करते हैं memory addressing में हमारा एक variable होता है ठीक है और variable का data हमारे register के अंदर move होता है या addition होती है या कुछ भी होता है ठीक है यह हमारे basic तीन addressing modes थे तो hope आपको समझ में आया होगा so thank you for watching and Allah peace